इस Minor pan card को हमने जो है मेजर में बदल दिया। तो यहाँ पर देखेंगे कि signature जो थी यहाँ पर फादर की थी पहले और यहाँ पर हमारा फ़ोटो नहीं था। तो ये हमारा फुल्ली तरीके से जो मेज़र में Pan Card होता है ये पूरा Pan Card update हो गया है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर ये माइनर बना हुआ है, तो यहाँ पर फ़ोटो भी नहीं और जो signature है वो फादर की है, यानी कि कैंडिडेट की यहाँ पर signature नहीं है। तो इस वाले Pan Card में ये major pan card है, इसमें signature खुद की signature यहाँ पर आ गई है और ये हमारा लेटेस्ट फ़ोटो मनचाहा फ़ोटो यहाँ पर लग गया। और जो Pan Card होता है वो Pan Card यहाँ पर बनकर हमारी मेल आईडी पर आ गया है और ये Pan Card हमारा फिजिकल में हमको डिलीवर भी हो गया है। अगर आप भी इस तरीके से अपने minor pan card को मेजर में बदलना चाहते हो तो पूरी वीडियो इन तक आपको देखना है। तो ये काम आप कैसे करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। Minor pan card को मेजर में बदलने के लिए आपको इस वेबसाइट पर आना है, लिंक जो भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि एप्लीकेशन जो टाइप है, एप्लीकेशन टाइप, यहाँ पर एप्लीकेशन टाइप में हम लोगों के केस में change correction in existing PAN data reprint पर आपको क्लिक करना है, क्योंकि हमको यहाँ पर अपना Pan Card update करना है, फ़ोटो और signature हमको लगानी है। इसके अलावा आप ईमेल, मोबाइल नंबर वो भी आप अपडेट कर सकते हैं। वीडियो में बने रहें, कहीं पर भी आपको स्किप नहीं करना है। तो यहाँ पर इंडिविजुअल हैं हम लोग, तो इंडिविजुअल यहाँ पर कर देंगे। टाइटल में आप देख लेना है कि श्री, श्रीमती, कुमारी जो भी हो कर लेना। तो हमारे केस में श्री हैं, यहाँ पर हम लास्ट नेम डालेंगे, यहाँ पर फर्स्ट नेम, यहाँ पर मिडिल नेम। इसके बाद यहाँ पर हम डीओबी डालेंगे, जो डीओबी Pan Card पर है। यहाँ पर एक ईमेल आईडी यूनिक देनी है, एक मोबाइल नंबर आप यूनिक दे देंगे तो यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर हो जाएगा। यहाँ पर सिटीजन इंडियन है हम, यहाँ पर ये टिक करेंगे। पेन नंबर हम डालेंगे अपना, यहाँ पर कैप्चा कोड डाल के सबमिट कर देंगे। तो जो भी डिटेल है यहाँ पर इस तरीके से फिल कर दी गई है, तो आपको भी इसी तरीके से फिल कर लेना है। कैप्चा कोड डाल के आपको यहाँ पर सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक टोकन नंबर प्राप्त होता है, जो कि आप इसको अपने पास नोट करके रख लेना है। इसके बाद continue with PAN application form पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तीन ऑप्शन आपको दिए जाते हैं, आपको बीच वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट्स भेजने नहीं पड़ते हैं और आपका photo signature भी यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। तो आपको ये वाला सिलेक्ट टिक करना है यहाँ पर। इसके बाद नीचे आप देखेंगे यहाँ पर आपको फिजिकल पेन रिक्वायर्ड है या नहीं ये बोला जा रहा है, तो हमको फिजिकल पेन रिक्वायर्ड है क्योंकि जो कि हमारा बाई पोस्ट आएगा और ई पेन भी हमारी मेल पर आ जाएगा। तो यहाँ पर हमारा परमानेंट अकाउंट नंबर जो पेन नंबर है वो ऑलरेडी यहाँ पर लिखा रहता है। Aadhaar number only for individual, तो आपको यहाँ पर टिक कर देना है। यहाँ पर आपको आधार के लास्ट फोर डिजिट डालने हैं, चार डिजिट आपको यहाँ पर डाल देने हैं।
इसके बाद ई I D number लिखा है, इसको आपको अवॉइड करना है। यहाँ पर नेम एज पर आधार, जो आपके नाम आधार पर नाम लिखा है वो यहाँ पर आपको सिंपली नाम डाल देना है जो आपके आधार कार्ड पे लिखा है। यहाँ पर गुड इंडिविजुअल केस में जीएसटी नहीं रहता है तो आपको यहाँ पर डालना है। यहाँ पर देखेंगे फुल नेम ऑफ एप्लीकेंट, तो यहाँ पर आपको टिक कर देना है। यहाँ पर श्री और यहाँ पर नाम जो भी है यहाँ पर लिखा रहता है। और यहाँ पर जो नेम प्रिंट जो होकर आएगा हमारे Pan Card पर वो नेम यहाँ पर लिखा है, हमारी डीओबी यहाँ पर है। तो डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पर टिक भी कर सकते हैं। अगर आप डेट ऑफ बर्थ करेक्शन भी करना चाह रहे हैं तब भी आप यहाँ पर टिक कर देंगे, अगर नहीं भी करना चाह रहे हैं तो तब भी आप यहाँ पर टिक कर देंगे। जेंडर अगर आप चेंज करना चाह रहे हैं तो भी टिक करिए, नहीं करना चाह रहे हैं तो भी आप यहाँ पर टिक कर दें। यहाँ पर मेल हम कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर detail parent available for individual applicant, तो यहाँ पर आपको टिक कर देना है। यहाँ पर आपको फादर नेम डालना है, यहाँ पर फर्स्ट और यहाँ पर लास्ट, अगर मिडिल नेम है तो आपको यहाँ पर डाल देना है। तो आपका जो Pan Card पर अपने फादर का नेम चेंज कराना चाह रहे हैं, सॉरी आप अपने जो है Pan Card पर फादर का नेम प्रिंट कराना चाह रहे हैं तो यहाँ पर फादर नेम वाले पर टिक कर देंगे। यदि आप अपने Pan Card पर मदर का नेम प्रिंट कराना चाह रहे हैं तो यहाँ पर मदर नेम डालेंगे और यहाँ पर टिक कर देंगे। बहुत सारे केसेस में फादर नेम ही रहता है तो हम लोग फादर नेम ही रिकमेंड करेंगे कि आप जो है फादर नेम यहाँ पर सिलेक्ट कर लें और यहाँ पर फादर नेम डाल के नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। तो नेक्स्ट पेज पर आएंगे, आपको यहाँ पर एड्रेस फॉर कम्युनिकेशन, आपको एड्रेस यहाँ पर देना है। आप डिटेल यहाँ पर हर बार आप डिटेल सेव कर देंगे। अगर नेट के चलते, नेट एरर के चलते यदि आपका डाटा यहाँ पर इरेज हो जाता है तो यहाँ पर सेव आपको मिलेगा। तो यहाँ पर हम एड्रेस वाले ऑप्शन में देखेंगे, यहाँ पर एड्रेस वाले में रेसिडेंट आपको सिलेक्ट करना है। फिर यहाँ पर आपको पूरा एड्रेस यहाँ पर इस तरीके से फिल कर देना जैसे मैंने यहाँ पर फिल किया है। नीचे आप देखेंगे टेलीफोन नंबर, ईमेल आईडी पर आपको यहाँ पर टिक कर देना है। If you desire to update, अगर आप अपना एड्रेस अपडेट करना चाह रहे हैं तो यहाँ पर अपडेट कर सकते हैं। तो आप जो भी एड्रेस डालें वो यहीं पर आपको रहने देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर कंट्री, हाँ यहाँ इसके बाद आपको यहाँ पर कंट्री सिलेक्ट करना है। तो इंडिया आप लिखेंगे तो जो भी यहाँ पर आईएसडी कोड होगा वो आ जाएगा। यहाँ पर आपका एसटीडी कोड जो भी हो डाल देना। मोबाइल नंबर यहाँ पर हम डाल देंगे। मेल आईडी यहाँ पर लिखी रहती है। मेंशन अदर परमानेंट, यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि आपके पास एक से अधिक Pan Card चल रहे हैं क्या, तो जाहिर सी बात है सभी के पास एक ही Pan Card रहता है, तो आपको यहाँ पर टिक नहीं करना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देना है। अगले पेज पर आएंगे, डॉक्यूमेंट्स का आपको सिलेक्शन करना है। तो यहाँ पर सभी में आधार कार्ड आपको सिलेक्ट कर लेना है।
सभी में आधार, सॉरी यहाँ पर तीनों में आधार हो गया यहाँ पर। इसके बाद आपको यहाँ पर pan card की डिटेल आपको देनी है। तो PAN copy of PAN card आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना। अगर कोई pan card आपके पास नहीं है तो नो डॉक्यूमेंट पर भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर कॉपी ऑफ pan card यहाँ पर हम सिलेक्ट कर लेंगे। कोई भी pan card की फोटोकॉपी ओरिजिनल जो भी होगा यहाँ पर हम अपलोड कर देंगे। इसका यहाँ पर ज़्यादा इशू नहीं रहता है। इसके बाद यहाँ पर आप अपना नेम डालेंगे, जो भी आपका नेम यहाँ पर है हम इस तरह से नेम डाल देंगे। यहाँ पर हिमसेल्फ सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर I have enclosed, तो यहाँ पर आपको तीन सिलेक्ट कर देना है। यहाँ पर पैलेस आपको डाल देना, जो भी आपका पैलेस है। यहाँ पर आप डिस्ट्रिक्ट का नाम डाल सकते हैं, डेट आज की लिखी रहेगी। इसके बाद आपको यहाँ पर फ़ोटो अपलोड करना है, signature अपलोड करना है, फिर यहाँ पर आधार और pan card आपको दोनों चीज़ें अपलोड करनी है। तो फ़ोटो अपलोड करने के लिए यहाँ पर लिखा नो फाइल, यहाँ पर लिखा नो फाइल सिलेक्टेड, तो आपको इसी पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपका जो फ़ोटो है इस तरीके से आपको सिलेक्ट कर लेना, फिर यहाँ पर अपलोड वाले बटन पर आपको क्लिक कर देना है। तो अपलोड बटन पर आप क्लिक करेंगे, आपका फ़ोटो यहाँ पर अपलोड हो गया। इसके बाद आपको यहाँ पर अपनी signature अपलोड कर देना है। तो signature अपलोड करने के बाद यहाँ पर अपलोड बटन पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर जो भी signature है हमारी यहाँ पर अपलोड हो चुकी है। इसके बाद हम डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे। तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने में यहाँ पर नो चूज़ फाइल पर करेंगे तो सबसे पहले हम अपना आधार कार्ड अपलोड करेंगे। तो आधार कार्ड आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे, फिर यहाँ पर अपलोड बटन पर हम क्लिक कर देंगे। तो जो भी आप फाइल अपलोड करेंगे आपको यहाँ पर मैसेज देगा, जो फाइल जिस नाम से आपने अपलोड की उसका नाम यहाँ पर लिखकर आ जाएगा। तो यहाँ पर ये अपलोड माना जाएगा। अगर आप इसको रिमूव करना चाहें तो यहाँ से रिमूव भी हो जाएगी, दोबारा से अपलोड कर सकते हैं। तो हमको दोबारा से pan card अपलोड करना है तो एड डॉक्यूमेंट पर हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर फाइल को चूज़ करेंगे और यहाँ पर हमारा माई pan card फाइल हमारी है। तो यहाँ पर फाइल हमारी सिलेक्ट हो गई है। फिर यहाँ पर अपलोड बटन पर हम क्लिक कर देंगे। तो अपलोड बटन पर जैसे क्लिक क्लिक करेंगे आपका pan card और आधार यहाँ पर अपलोड हो चुका है। इसके बाद हम सबमिट बटन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद हम नेक्स्ट पेज पर आएंगे, हमारा पैन नंबर यहाँ पर लिखा रहेगा। यहाँ पर आपको आधार के फर्स्ट एट डिजिट डालेंगे तो यहाँ पर आपके जो बारह डिजिट हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे। तो यहाँ पर आ, यहाँ पर आधार के एट डिजिट यहाँ पर हमने डाल दिए हैं। यहाँ पर नाम हमारा लिखकर आ जाएगा। यहाँ पर आप नीचे आप सारी डिटेल आपको दोबारा से चेक कर लेनी है, नाम, फादर नेम, सारी जो डिटेल आपने फिल की वही यहाँ पर डिस्प्ले हो रही हैं। तो इनको यहाँ पर आपको चेक कर लेना है। तो यहाँ पर चेक करने के बाद यदि आपको लगता है कि हमने कोई गलती से कोई मिस्टेक कर दी है तो आप यहाँ पर एडिट बटन पर क्लिक करके उसको सुधार कर सकते हैं। तो हमारे केस में सारी डिटेल सही से फिल है तो यहाँ पर प्रोसीड बटन पर हम क्लिक कर देंगे।
इसके बाद हम पेमेंट वाले पेज पर आएंगे, यहाँ पर हम टिक कर देंगे तो हमारा पेमेंट जो है एक सौ सात रुपये यहाँ पर कटता है, एक सौ छः रुपये नब्बे पैसे, तो एक सौ सात रुपये जो इसकी फ़ीस है यहाँ पर कटेगी। यहाँ पर I agree करेंगे, प्रोसीड टू पेमेंट पर हम क्लिक कर देंगे। तो दोबारा से यहाँ पर पे कंफर्म पेज पर हम आएंगे तो पे कंफर्म पर हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पर हमारा क्यू आर कोड जनरेट होता है, इसको किसी भी यूपीआई ऐप से हम स्कैन कर देंगे। तो यहाँ पर बारकोड आप जब स्कैन करेंगे तो यहाँ पर रीडायरेक्ट आपका पेज होगा, कोई भी की आपको प्रेस नहीं करनी है पेमेंट के दौरान। तो यहाँ पर हमारा पेमेंट सक्सेस हो रहा है। अगर आपका बीच में किसी भी कारणवश अगर आपका पेज रुक जाता, आगे प्रोसीड नहीं हो रहा है, जैसे कि मैंने यहाँ पर पेमेंट किया आगे यहाँ पर हो नहीं रहा है, तो दोबारा से हम इसको लॉगिन कर सकते हैं। तो दोबारा से इसी वाले पेज पर हमको आना है, यहाँ पर कंटिन्यू विद एप्लीकेशन पर जाएंगे। यहाँ पर आपको अपना टोकन नंबर डालना है, ईमेल आईडी डालनी है, डीओबी डालनी है, कैप्चा कोड डाल के सबमिट कर देंगे। तो यहाँ पर हमारा जो है टोकन नंबर, ईमेल आईडी और डीओबी से हमने इसको लॉगिन कर लिया है। इसके बाद देखेंगे हमारा पेमेंट यहाँ पर सक्सेस हो गया। यहाँ पर चेक बॉक्स पर हम क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर ऑथेंटिकेट हमको करना है, ऑथेंटिकेट बटन पर हम क्लिक करेंगे, ये ऑटोमेटिक ऑथेंटिकेट हुआ। फिर यहाँ पर ओटीपी ऑथेंटिकेशन पर हमको पेज पर ले आएगा, तो यहाँ पर ओटीपी ऑथेंटिकेट हम कर देंगे। यहाँ पर आप देखेंगे कि टोकन नंबर, एप्लीकेशन नेम और आधार नंबर वगैरह यहाँ पर लिखा रहता है। फिर यहाँ पर ओटीपी एक आई है, हमको यहाँ पर ओटीपी डालना है। तो जो भी ओटीपी आई होगी आपके मोबाइल पर आई होगी, तो ओटीपी हमने यहाँ पर डाल दिए। फिर यहाँ पर सबमिट पर हम क्लिक कर देंगे। फिर यहाँ पर कंटिन्यू विद ई साइन हमको करना है। ई साइन करने के लिए आपको यहाँ पर टिक करना है, यहाँ पर आपको आधार नंबर डालना है, सेंड ओटीपी पर हमको क्लिक कर देना है। तो ओटीपी हमारे मोबाइल नंबर पर भेजी गई है, आधार नंबर डाला, सेंड ओटीपी की, ओटीपी हमारे मोबाइल पर आ गई जो हम यहाँ पर डाल देंगे। फिर यहाँ पर वेरीफाई ओटीपी पर हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पर देखेंगे कि हमारी एक्नॉलेजमेंट स्लिप यहाँ पर डाउनलोड हो चुकी है। तो यहाँ पर आपको पासवर्ड प्रोटेक्ट ये रहता है, तो यहाँ पर आपको पासवर्ड जो आपकी डीओबी होगी वो यहाँ पर डाल देना है, date month year. Download PDF पर हम क्लिक कर देंगे तो ये डाउनलोड भी हो जाएगी। तो इसको हम यहाँ पर इस तरीके से डाउनलोड कर लेंगे। तो जो भी पासवर्ड होगा डीओबी का वो यहाँ पर हम डाल देंगे। जो हमारी डीओबी होती है वही हमारा पासवर्ड होता है, तो जो हमारी डीओबी यहाँ पर डाल के हम पीडीएफ को ओपन कर लेंगे। तो इस तरीके से हमारी जो पीडीएफ है वो ओपन हो जाती है और यहाँ पर जो पूरी प्रक्रिया हमारी कंप्लीट हो जाती है। इसके बाद हम अपनी मेल आईडी चेक करेंगे, यहाँ पर हमको एक रिसिप्ट मिल जाती है।
जो कि इस रिसिप्ट पे हमको एक इनरोलमेंट नंबर भी यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जिस इनरोलमेंट नंबर के द्वारा हम अपना स्टेटस भी यहाँ पर चेक कर पाएंगे। तो ये पूरी प्रक्रिया यहीं पर कंप्लीट हो जाती है। फिर तीन दिनों के बाद हम अपनी मेल आईडी पर देखेंगे। तो अपनी मेल आईडी पर हम चेक करेंगे, हमको इस तरह की एक पीडीएफ मिलेगी जहां पर हमारी खुद की सिग्नेचर हो जाएगी और फ़ोटो भी आएगा। और साथ ही साथ इस तरीके का जो Pan Card है वो आपको फिजिकल में भी, आपको Pan Card जो ये वाला Pan Card आपको फिजिकल में विद इन सेवन डेज़ आपके जो एड्रेस पर सेंड कर दिया जाता है। तो ये हमारी पूरी प्रक्रिया यहीं पर कंप्लीट होती हो गई है। तो इस तरीके के आपको ये Pan Card मिलेगा। इसके बाद आपको फिजिकल Pan Card भी आपके पते पर डिलीवर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना। वीडियो संबंधित कोई भी सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। तब तक इजाज़त चाहते हैं। जय हिंद, जय भारत।